और इसका एक दिन और हुआ था, मेरे में हुआ है। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन जैसे ओपन था रिफ्लेक्सिव।
Hello friend, welcome to our YouTube channel UDAAN THE FLY। आज की क्लास में हम लोग RRB NTPC और ग्रुप डी के मैथ के practice पेपर को डेली एक एक पेपर हल करेंगे। और यहाँ से अब हमारा मिसलेनियस टाइप का क्वेश्चन रहेगा, ऐसा नहीं होगा practice वाले में कि चैप्टर वाइज, चैप्टर वाइज जो हमारा चल रहा है वो चलता रहेगा उसी क्रम में। और आज से हम लोग डेली एक पेपर डेली एनटीपीसी और ग्रुप डी के पर्पज से सॉल्व करेंगे। इसमें विविध क्वेश्चन रहेंगे, हर चैप्टर के कहीं से भी किसी भी चैप्टर का क्वेश्चन रैंडमली आ जाएगा, इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। इससे क्या होगा, हमारे पास क्वेश्चन पे हमारी पकड़ बहुत अच्छी हो जाती है, ठीक है। क्योंकि जब एक तरफ से चीज़ों को पढ़ते हैं तो वो बात दूसरी होती है, जब कोई चीज़ रैंडमली हमारे सामने आता है वहाँ पे हमारा अपना माइंड लगाना पड़ता है, तो वहाँ पे बात अलग हो जाती है, ठीक है ना। तो ऐसे ही क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। सारे के सारे क्वेश्चन लगभग आपके पेपर के ही रहेंगे जो पीछे कभी ना कभी जरूर पूछे गए हैं, ठीक है। तो आज से आप लोग अच्छे से लग जाइए और डेली एक एक पेपर हमारे साथ सॉल्व करते रहिए। आइए देखते हैं पहले पेपर का क्वेश्चन नंबर पहला हमारा। इसमें कहा है एक मोटरसाइकिल तीन घंटे में साठ किलोमीटर की दूरी तय करती है, इसकी चाल को दो गुना किया गया, वह अगले एक घंटे में कितनी दूरी तय करेगी। अभी देखो, पहले मोटरसाइकिल तीन घंटे में साठ किलोमीटर की दूरी तय करती थी, तो आराम से आप यहाँ से चाल निकाल सकते हो। देखो चाल बराबर आपका क्या होता है, चाल बराबर दूरी मतलब डिस्टेंस अपॉन क्या टाइम, दूरी बटा क्या समय, speed equal to distance upon time. यहाँ पे आपका चाल बताना है, आपकी डिस्टेंस दे रखा है साठ किलोमीटर और आपका दे रखा है टाइम कितना तीन घंटे, तो आपका स्पीड क्या आ गया बीस, बीस किलोमीटर पर आवर, बीस किलोमीटर पर आवर, बीस किलोमीटर प्रति घंटे की <coughs> चाल से उसकी वो चल रहा था स्टार्टिंग में। फिर क्या कहा गया इसमें, अगर उसकी चाल दुगना कर दिया जाए, अब अगर उसकी चाल को दो गुना कर दिया जाएगा तो यही चालीस किलोमीटर पर आवर नहीं हो जाएगा, हो जाएगा। अब अगर चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलेगा तो कहा है अगले एक घंटे में कितनी दूरी तय करेगा, चालीस किलोमीटर। हो गया ना आंसर। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था। तीन घंटे में साठ किलोमीटर दूरी तय करता था, हमने चाल निकाल लिया आगे बीस किलोमीटर प्रति घंटे का। और फिर आगे कहा गया था तो अगर चाल को दोगुना कर दिया जाए, अब चाल बीस से क्या हो जाएगी, चालीस हो जाएगी, बीस से चालीस हो गई। तो अब पूछा है अगले एक घंटे में, अब चालीस के रफ्तार से जाएगा तो एक घंटे में चालीस किलोमीटर जाएगा, तो हमारा आंसर क्या आ गया, चालीस किलोमीटर। ठीक, चलिए आइए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर दूसरा। नेक्स्ट है, इसमें देखिए क्या कहा गया है, चार, आठ और बारह का महत्तम समापवर्तक है। देखो कितना छोटा क्वेश्चन है, एकदम बच्चों वाला। चार, आठ और बारह का, चार, आठ और बारह का, इसका हमें एच सी एफ ज्ञात करना है। क्या H C F, highest common factor, मतलब मासा ज्ञात करना है। आप बता दो इनमें सबसे बड़ा हाईएस्ट आप कॉमन क्या कर सकते हो, चार कर सकते हो ना, चार एक बार में, दो बार में और तीन बार में, तो आपका मासा क्या हो जाएगा, चार। कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। ऐसे ही सवाल आते हैं ग्रुप डी में। चलो अगला सवाल देखते हैं। हमारा दिया है, देखो कह रहा है पचहत्तर का एक बटा तीस भागे एक बटा दो बराबर क्वेश्चन मार्क। देखो सेवेंटी फाइव का का मतलब क्या होता है, गुणा। देखो हम लोग जब सिंप्लीफिकेशन पढ़ते हैं वहां पे एक बॉडमास ऐसे करके नियम पढ़ते हैं, उसमें होता क्या है कि ब्रेकर तो पहले हल करते हैं, ठीक है ना, उसके बाद कार्यक्रम क्या होता है, जब हमारा बात फंसती ही का और डिवाइड वाला, जब ये दोनों हमारे एक साथ आ जाते हैं तो का का मतलब तो सामान्यता गुणा ही होता है। का का मतलब ऐसे पचहत्तर गुणे एक बटा तीस और भागे क्या एक बटा दो, मतलब यही है। लेकिन अगर यही सिंबल लगा हुआ ऐसे मैथमेटिक्स वाला, तो सबसे पहले हम लोग भाग करते हैं उसके बाद गुणा करते हैं। लेकिन अगर हिंदी वाला का लिखा होगा तो एक बार ध्यान नोट करके लिख लेना, अगर हिंदी वाला का लिखा होगा तो गुणा होता है, लेकिन सबसे पहले हम लोग गुणा करेंगे फिर भाग करेंगे, ठीक है ना। हिंदी वाले का का इतना बड़ा इफेक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, अब सबसे पहले गुणा करेंगे इन दोनों का, तो मतलब पचहत्तर बटा तीस कर लेंगे इसको, भाई पचहत्तर गुणे एक बटा तीस मतलब पचहत्तर बटा तीस, और इस भाग को अगर गुणा करेंगे तो ये दो बटा एक हो जाएगा, बदल जाएगा। अब पंद्रह से काट दो पांच बार में, पंद्रह से काट दो ये दो बार में, और इस दो से दो कट गया तो आपका क्या आ गया, पांच आपका आंसर बन गया। आपका चौथा वाला आंसर क्या हो गया, सही हो गया, आसान है ना। चलो अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखो दिया है चार सौ रुपये प्रतिवर्ष सरल, सरल मतलब क्या, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज की दर से पांच वर्ष में पांच सौ बीस रुपये हो जाएंगे। चार सौ रुपये प्रति वर्ष हमें यहाँ पे ब्याज की दर बताना है, ब्याज की दर बताना है कि ब्याज की दर यहाँ पे कितना लिया जाए, वो भी साधारण ब्याज की दर कि पांच वर्ष में पांच सौ बीस रुपया हो जाए। अब देखो आपका साधारण ब्याज मतलब एस आई बराबर होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय और बटा सौ, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ, एस आई। आप देखो चार सौ से पांच सौ बीस धन हो गया है तो ब्याज कितना मिला होगा, एक सौ बीस रुपए, एक सौ बीस मिला होगा, मतलब साधारण ब्याज कितना एक सौ बीस बराबर मूलधन, मूलधन आपका दिया है चार सौ, मूलधन चार सौ ही था, दर, दर आपका निकालना है, समय, समय कितना है, पांच वर्ष में ऐसा काम हो रहा है तो समय पांच और बटा क्या, बटा सौ। ये देखो डबल जीरो यहाँ से डबल जीरो काट दो, पांच और चार का गुणा बीस और बीस छक्का एक सौ बीस, तो यही आर बराबर आपका क्या आ गया छह परसेंट, आपका रेट कितना आ गया छह परसेंट। तो देखो पहले ऑप्शन में है ना छह परसेंट, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बात समझ में आ रही ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखो क्या कहा है, इसमें बोला गया है एक वृत्ताकार मैदान की त्रिज्या इकतीस दशमलव पांच मीटर है, इस मैदान की परिधि कितनी होगी? परिधि हमें बताना है और हमें क्या दे रखा है, त्रिज्या इसका दे रखा है, रेडियस हमें दे रखा है। चलो अगर हमें त्रिज्या दे रखा है, परिधि बताना, सबसे पहले तो आपका, आपको वृत्त की परिधि पता होना चाहिए। तो वृत्त, वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि बराबर क्या होता है, टू पाई आर. कितना, two pi r, two pi r. अब देखो आर आपका रेडियस है, त्रिज्या है, दो हो गया, पाई का मान देखो रख दो, बाईस बटे सात होता है, बाईस बटे सात रख दो। आर रेडियस, रेडियस आपका कितना है, इकतीस दशमलव पाँच मीटर, इकतीस दशमलव पाँच। अब काट लो इसी को, देखो सात से इसको काट लो, सात चौके अट्ठाईस, तीन इकतीस और सात पचे पैंतीस, चार दशमलव पाँच बार में कट गया। और पैंतालीस और दो का गुणा नब्बे हो गया, और नब्बे और बाईस गुणा कर लो, नौ दूनी अट्ठारह के आठ एक और नौ दूनी अट्ठारह एक उन्नीस, एक सौ अट्ठानबे मीटर, मीटर में था या सेंटीमीटर में, मीटर था, तो एक सौ अट्ठानबे मीटर, ठीक है ना। इसकी परिधि कितनी आ गई, एक सौ अट्ठानबे मीटर। यहाँ पे स्क्वायर नहीं होगा, केवल मीटर होगा। एक सौ अट्ठानबे मीटर आपका पहला वाला क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे कहा है, देखो दिया गया है दो क्रमागत, दो क्रमागत संख्याओं के घनों का अंतर 127 है, वह संख्याएं हैं। देखो हम इसका एक बार बेसिक यहाँ पे लगा दे रहे हैं। बेसिक कैसे लगता है, दो क्रमागत संख्याओं के घनों का अंतर, क्रमागत मतलब एक के बाद एक। अगर हम पहली क्रमागत संख्या x लेंगे तो हमारी अगली क्रमागत संख्या x प्लस वन हो जाएगी, हो जाएगी ना। और इन्हीं दोनों के घनों का अंतर, घनों का अंतर मतलब इसका घन बड़ी संख्या में से हम लोग छोटी संख्या घटाएंगे, x प्लस वन इसका घन और माइनस एक्स का घन, इन्हीं का अंतर कितना दे रखा है, एक सौ सत्ताईस दे रखा है। तो हमसे यही पूछा है कि वह संख्याएं हैं, मतलब ये वाली संख्या कितनी है और ये वाली, x का मान निकालेंगे और उसके बाद एक संख्या हमारी आ जाएगी, दूसरे में वन जोड़ देंगे तो हमारी अगली संख्या आ जाएगी। लेकिन आपको बेसिक तरीका नहीं लगाना है, इतना बड़ा काम नहीं करना। आप गो थ्रू ऑप्शन हम लोग करेंगे ऑप्शन से, क्योंकि हमारे पास चार ऑप्शन दिए रहते हैं। ऑप्शन से हमें दो संख्याओं का घन करके इन दोनों का और उनका अंतर देख लेते हैं किसमें 127 आता है। और आप इकाई अंक से भी काम कर सकते हो। देखो छह छह छत्तीस, ये दो सौ सोलह हो गया और पाँच बजे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, अब यहाँ पे आ गया दो सौ सोलह और ये माइनस एक सौ पच्चीस। तो देखो सोलह में से पाँच गया कितना, क्या यहाँ से इकाई अंक पे सात आएगा? नहीं आएगा, तो इसका मतलब ये नहीं होगा, हटा दो इसे, हटा दो पहला ऑप्शन। अब दूसरे पे आओ चार पाँच, ये एक सौ पच्चीस हो गया। अब ये बताओ इन दोनों के घनों का अंतर क्या कभी एक सौ सत्ताईस आ सकता? कभी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि पांच का घन एक सौ पच्चीस, चार का घन चौसठ, अंतर एक सौ सत्ताईस आएगा ही नहीं। अगला देखो सात सत्ता उनचास सत्तर तीन सौ तैंतालीस, इसमें से छह छत्तीस छक्के दो सौ सोलह, तीन सौ तैंतालीस में से आप दो सौ सोलह घटाओगे, देखो तेरह में तेरह में से छः गया कितना, सात, इकाई अंक पे सात आ गया ना। अगर इकाई अंक पे यहाँ से सात आ गया तो मतलब हमारा यही वाला आंसर क्या हो गया, सही हो गया। अब यहीं पे इन्हीं दोनों का अंतर एक सौ सत्ताईस आएगा, ठीक है ना। तो ये बेसिक तरीका था, इसको भी हमने बता दिया कि अगर आप कुछ नहीं समझ में आए तो ऐसे करो, नहीं तो हम लोग गो थ्रू ऑप्शन करेंगे, ठीक है ना, ऑप्शन की सहायता से हल करेंगे, बिल्कुल आसानी से काम हो जाएगा। चलो अगले सवाल पे आते हैं। अगले क्वेश्चन में हमारा क्या कहा गया है, इसमें बोला गया है एक आयताकार क्षेत्र की लंबाई 20% तक बढ़ाई गई है और इसकी चौड़ाई 20% तक घटाई गई है, इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि या <coughs> कमी होगी। देखो ये प्रतिशत परिवर्तन का सवाल है। यहाँ पे हम लोग एक फार्मूला बचपन से क्या, जब से कंपटीशन में उतरते हैं तब से पढ़ते आते हैं, प्रतिशत परिवर्तन। प्रतिशत परिवर्तन बराबर एक सवाल पर फार्मूला x प्लस वाई और plus x y by hundred, इसी को पढ़ते हैं, ठीक है ना। और इसी पे हमारे बहुत सारे सवाल आ जाते हैं। हम लोग जहाँ पे वृद्धि हो रही होती वहाँ पे प्लस लेते हैं, जहाँ पे कमी हो रही होती वहाँ पे माइनस में ले लेते हैं। चलो प्रतिशत परिवर्तन देख लो क्या हो रहा है, बराबर x का मान 20% की लंबाई में वृद्धि हुई है और चौड़ाई में 20% से कमी हुई है, तो एक तो प्लस हो जाएगा, दूसरा माइनस हो जाएगा और माइनस बीस गुणे बीस बटा सौ हो जाएगा। तो देखो ये 20 से 20 कट गए, डबल जीरो डबल जीरो यहाँ से कट गए, दो दूना चार, आपका आ गया माइनस में चार परसेंट। माइनस चार परसेंट का क्या मतलब, चार परसेंट की कमी हो रही है, तो यहाँ पे चार परसेंट की कमी हो जाएगी, माइनस में आने का मतलब कमी होता है, ठीक। चले अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल आपका दे रखा है, यहाँ देखो कहा गया है दशमलव जीरो जीरो पाँच जीरो, इसको भाग करना है जीरो दशमलव जीरो पाँच और फिर इसमें ऐड करना है जीरो दशमलव जीरो पाँच, तो क्या आएगा ये बताना। देखो सबसे पहले हम लोग जीरो, यहाँ पे जीरो दशमलव जीरो पाँच जीरो भाग करना है ना, तो इसको हम गुणे करेंगे तो एक बटा दशमलव जीरो पाँच भी हो जाएगा, ठीक है ना। और इसमें प्लस करना है जीरो दशमलव जीरो पाँच, इसको कर लो। अब देखो यहाँ से इसको दो अंक का यहाँ से दशमलव हटा दो, तो ये भी दशमलव यहाँ से हट के यहाँ पे आके पहुंच जाएगा, आ जाएगा ना। अब इस पाँच से देखो, इस पाँच से इसको काटोगे तो कितनी बार में कटेगा, एक बार में कटेगा, मतलब दशमलव एक आ जाएगा। और प्लस यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, जीरो दशमलव जीरो पाँच लिखा हुआ है, दोनों को आप जोड़ देंगे तो क्या आ जाएगा आपका एक दशमलव, देखो इन दोनों को आप जोड़ लो, दोनों को आप ऐड कर लो, क्या आ गया आपका दशमलव एक पॉइंट वन और प्लस जीरो पॉइंट जीरो फाइव, तो आपका क्या आ जाएगा पॉइंट वन फाइव, ठीक है ना। जी answer point one five, point one five आपका पहले वाले में है, तो ये वाला हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा दे रखा है, देखो पंद्रह सौ पचास रुपये पंद्रह सौ पचास रुपए की एक कमीज को चालीस परसेंट प्लस, यहाँ पे ये प्लस लगा हुआ है, चालीस परसेंट प्लस साठ परसेंट की छूट पर बेचा जाता है। छूट के बाद इस कमीज का दाम कितना होगा? देखो छूट के बाद हमें इस कमीज का दाम बताना है। अब देखो यहाँ पे डबल डिस्काउंट दिया गया, एक चालीस परसेंट का एक साठ परसेंट का। तो पहले हम दोनों का एक समतुल्य बट्टा निकालेंगे। समतुल्य बट्टा कैसे निकालते हैं? समतुल्य बट्टा हम लोग हमारा ऐसे होता है एक्स प्लस वाई और minus x y by hundred, ठीक है ना। यहाँ पे हमेशा माइनस रहता है, इसी समतुल्य बट्टा निकाल लो। एक चालीस परसेंट है और प्लस साठ परसेंट है, माइनस साठ गुणे चालीस बटा सौ हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ से निकालो, ये देखो साठ और चालीस का योगफल ये सौ हो गया, और यहाँ डबल जीरो इनको काट दो और माइनस हो गया इसमें से चौबीस, तो आपका यहाँ से कितना बचा सेवेंटी सिक्स, छिहत्तर परसेंट का उसको ओवरऑल डिस्काउंट मिला। अगर छिहत्तर परसेंट का डिस्काउंट मिला तो कमीज के लिए उसे कितना दाम देना होगा, मतलब उस छूट के बाद इस कमीज का दाम कितना होगा। तो मतलब छिहत्तर परसेंट अगर छूट मिल गई तो चौबीस परसेंट उसको रुपए देना पड़ा, चौबीस परसेंट ही तो उसको दाम देना पड़ा है। तो पंद्रह सौ पचास का आप क्या निकाल लो, सीधा चौबीस परसेंट, चौबीस बटा सौ कर लो, ठीक है ना। पंद्रह सौ पचास का आप कितना निकालो, चौबीस परसेंट। देखो ये जीरो से जीरो से काट लो, पाँच से इसको दो बार में काटो, और पाँच से ये तीन बार में, और पाँच से एक बार में, इस दो से चौबीस से बारह बार में, इकतीस और बारह का आप गुणा कर लो, बारह एक के बारह दो एक और बारह तीन छत्तीस एक सैंतीस, तीन सौ बहत्तर। कितना आ गया हमारा, तीन सौ बहत्तर। अच्छा इसमें देखो तीन सौ बहत्तर रुपये आया। इस कमीज का दाम कितना होगा छूट के बाद? छूट देखो सौ में से हमने चौबीस घटा दिया तो हमारा आ गया, अच्छा चालीस था यहाँ पे, चलिए छिहत्तर परसेंट आ गया और यहाँ पे आंसर मैच नहीं कर रहा, ठीक है ना। तो आप लोग देख लीजिएगा यहाँ पे आंसर हमारा मैच नहीं कर रहा। अगले सवाल पे आ जाओ, देखो इसको देखो यहाँ पे क्या कहा गया है, किसी संख्या के दो अंकों का योगफल तेरह है, कोई दो अंकों की संख्या है, अंकों का योगफल तेरह है, यदि संख्या से नौ घटाया जाए तो अंक परस्पर बदल जाते हैं, वह संख्या क्या है। देखो इसका बेसिक बहुत बड़ा हो जाएगा, इसको बिल्कुल हम लोग शॉर्ट तरीके से सीखते हैं। कैसे, ऑप्शन से लगाएंगे, ऑप्शन से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। किसी संख्या के दो अंकों का योग तेरह है, योगफल तेरह है, तो ये देखो वही संख्या हमें संख्या बताना है, मतलब वही संख्या आपके चारों ऑप्शन में दे रखा है, चारों में वही संख्या दे रखा है, छिहत्तर, सत्तासी और अठहत्तर और सड़सठ। आप ये बताओ ऐसी कौन सी संख्या है जिनके दोनों अंकों का योगफल तेरह है, या तो पहला है या तो चौथा है, मतलब बाकी आपके दो ऑप्शन कट गए, तीसरा और दूसरा कट गया, क्योंकि इन दोनों संख्याओं का, इनके अंकों का योगफल कितना है, पंद्रह आ रहा है। तो आपके पास एक ऑप्शन ये बचा, एक ऑप्शन ये बचा। एक चीज और कहा था, इस संख्या से नौ घटाया जाए तो अंक परस्पर पलट जाते हैं। तो देखो अगर इसमें से हम नौ घटाएंगे तो क्या आएगा, सड़सठ हो जाएगा ना, तो मतलब इसके अंक क्या हुए आपस में पलट गए, तो यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ये वाला गलत हो जाएगा। तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, सेवेंटी सिक्स आ जाएगा, ठीक, ये हो जाएगा आंसर। <clears throat> चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल आपका दे रखा है, इसमें देखो कहा गया है चार चार क्रमागत धन पूर्णांकों का योगफल बयासी है, तो उनमें से सबसे छोटी संख्या कौन सी है? सबसे छोटी संख्या चार क्रमागत धन पूर्णांक, पहला धन पूर्णांक एक्स प्लस दूसरा धन पूर्णांक एक्स प्लस वन प्लस तीसरा एक्स प्लस टू और प्लस चौथा एक्स प्लस थ्री, इन्हीं का योगफल कितना दे रखा है? बयासी। इन्हीं का योगफल कितना दे रखा है? बयासी। जोड़ लो, एक दो तीन चार, चार एक्स हो गया और प्लस एक दो एक तीन और तीन छः बराबर कितना आपका बयासी है। अब छः उधर ले जाके घटा दो तो आपका चार एक्स बराबर क्या आ जाएगा, यहाँ से घटा दो छः तो आपका छिहत्तर हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ गया? उन्नीस। एक्स बराबर आपका आ गया उन्नीस। तो आपकी सबसे छोटी संख्या उन्नीस, सबसे छोटी संख्या यहाँ पे एक्स थी और सबसे बड़ी संख्या एक्स प्लस थ्री थी, तो हमारी सबसे छोटी संख्या एक्स बराबर कितना उन्नीस, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस। चले अगले सवाल पे आते हैं। अगला क्वेश्चन कहा गया है दो कामा तीन और सात, दो तीन और सात का लघुत्तम समापवर्त क्या होगा? देखो लासा ज्ञात करना है तो सीधा तीनों आपस में अभाज्य संख्या है तो दो गुणे तीन गुणे सात कर लो, इतना कितना आ जाएगा दो तीन छः सत्ते बयालीस, तो इनका एलसीएम कितना हो जाएगा बयालीस हो जाएगा। ठीक, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। क्वेश्चन में आपका क्या कहा गया है, बोला एक विद्यालय में पंद्रह सौ विद्यार्थी हैं जिसमें पंद्रह परसेंट मुस्लिम, सात परसेंट सिख, आठ परसेंट ईसाई तथा शेष हिंदू विद्यार्थी हैं। विद्यालय में हिंदू विद्यार्थियों की संख्या कितनी है? आप देखो टोटल विद्यार्थी हंड्रेड परसेंट है, मतलब पंद्रह सौ है, हंड्रेड परसेंट विद्यार्थी हैं जो कि पंद्रह सौ के बराबर है, उसमें से पंद्रह परसेंट मुस्लिम, सात परसेंट सिख, आठ परसेंट ईसाई। तो देखो कितना हो गया ये, कितना परसेंट टोटल हो गए, आठ सात पंद्रह पंद्रह तीस, तीस परसेंट तो हिंदू के अलावा हो गए, तो हिंदू कितने बचे, सत्तर परसेंट बचे। कितने हिंदू बचे, तीस परसेंट मिला के मुस्लिम सिख ईसाई हो गए, शेष हिंदू थे, तो शेष कितने बचे, सत्तर परसेंट बचे। तो वही हमसे शेष की संख्या पूछी थी हिंदू की, तो पंद्रह सौ का आप सीधे कितना निकाल लोगे, सत्तर परसेंट, सत्तर बटा सौ कर लोगे, ये जीरो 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 काट लो, पंद्रह सत्तर एक सौ पाँच, एक हजार पचास, एक हजार पचास आपका तीसरा वाला आंसर क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। एक हजार पचास क्या है, हिंदू लड़के हैं। चले अगला देखें, इस सवाल को देखो, कहा गया है बीस कुत्ते दस दिन में बीस मुर्गियां खाते हैं, चालीस कुत्ते ऐसी चालीस मुर्गियां कितने दिनों में खाएंगे? बिल्कुल आसान सवाल है, हम आपको एक फार्मूला बताए थे, एम वन डी वन बटा डब्लू वन बराबर एम टू डी टू बटा डब्लू टू, ठीक है ना। एम वन डी वन बटा डब्लू वन बराबर एम टू डी टू बटा W two. M one, M one मतलब जो आदमी काम करेगा वही कुत्ता काम करेगा। बीस डी वन आपका कितना है, दस दिन में काम कितना कर रहा है, बीस मुर्गी खा रहा है, तो ये उसका हो गया काम, बीस मुर्गी खा रहा है बराबर। एम टू चालीस कुत्ते अगर हों, डी टू हमें बताना है कितने दिनों में कितना काम करेंगे, चालीस मुर्गियां खाएंगे। ये बीस से बीस कट गया, चालीस से चालीस कट गया, आपका डी बराबर क्या आ गया, डी बराबर आ गया आपका दस दिन। दस दिन में क्या करेंगे, चालीस मुर्गियां, दस कहाँ है, चौथे ऑप्शन में है ना, तो यही दस हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक, बात समझ में आ रही है ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। दिया है साठ परसेंट के बराबर है, देखो कुछ नहीं करना, साठ परसेंट, साठ परसेंट आप परसेंट हटाओगे तो क्या सौ से आप भाग देते हो? बिल्कुल, आप परसेंट जब हटाते हैं तो हम लोग सौ से भाग देते हैं, तो साठ बटा सीधे सीधे सौ कर लो, बीस से काट लो तीन बार में, बीस से काट लो पाँच बार में, तीन बटा पाँच आपका क्या हो जाएगा, सी वाले ऑप्शन में तीन बटा पाँच हमारा आंसर हो जाएगा। तो कितना छोटा सवाल आता है, कितने आसान और कितने छोटे सवाल आते हैं। एक बार अगर आप लोग अच्छे से practice कर लोगे तो रेलवे में अगर पहले पेपर में तीस क्वेश्चन आएगा तो तीसों कर लोगे, दूसरे पेपर में पैंतीस क्वेश्चन आएगा तो पैंतीसों कर लेंगे, इस बात की हमारी गारंटी है। ठीक, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। देखो ये सवाल देखो, इसको देखो, बहुत ही अच्छा सवाल है। बारह छात्राओं की एक कक्षा के छात्रों का औसत कद एक सौ अस्सी सेंटीमीटर है। वर्ग शिक्षक के कद शिक्षक के कद को छात्रों के कद में जोड़ने पर कक्षा का औसत कद घटकर एक सौ उन्यासी सेंटीमीटर हो जाता है। शिक्षक का कद ज्ञात कीजिए। देखो जब बारह छात्र थे तो इनका औसत एक सौ अस्सी सेंटीमीटर था, लेकिन जब एक शिक्षक को भी जोड़ लिया जा रहा है, मतलब जब अब टोटल तेरह लोग हो जा रहे हैं, तो इन तेरह का औसत कितना हो जा रहा है, एक सौ उन्यासी सेंटीमीटर। तो आप बताओ औसत में कमी आई, कितने की कमी आई? पहले जो अस्सी, एक सौ अस्सी था वो एक सौ उन्यासी हो गया, मतलब औसत में एक की कमी आई। तो तेरह लोग आए और तेरह के औसत में एक की कमी आई, मतलब टोटल कितना कमी आई, तेरह की कमी आई। इसका मतलब जो नया आया है वो एक सौ अस्सी से कितना कम है, तेरह कम है। तो एक सौ अस्सी से आप जब तेरह माइनस करोगे तो कितना आएगा, एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर। एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर जो होगा वही क्या हो जाएगा, शिक्षक का वजन हो जाएगा। ठीक है ना, सॉरी वजन नहीं, शिक्षक की लंबाई कितनी हो जाएगी, एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर। सीधे सीधे हमने क्या किया है, औसत कद में से जो औसत में कमी होती थी उसी को माइनस कर देते हैं। कितना कमी हुआ, तेरह लोग में एक किलोग्राम, सॉरी एक सेंटीमीटर कमी हुआ, मतलब टोटल तेरह सेंटीमीटर कमी हुआ। नहीं तो सारे लोग एक सौ अस्सी अस्सी होते तो तेरह सेंटीमीटर कम हो गया, मतलब एक सौ सड़सठ। इसका मतलब अगला वाला जो आया है वो एक सौ सैंतीस, वन सिक्स सेवन सेंटीमीटर का था। ठीक है ना। तो आज हम लोग इतना ही पढ़ते हैं, शेष इसके आगे अब हम लोग अपने अगले क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है ना। आप लोग अच्छे से पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद।